आपके साथ भी कई बार हुआ होगा ना कि आपने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के शेड्यूल्स को याद करने की कोशिश की होगी, लेकिन बार बार भूल गए। सो इस वीडियो में मैं आपको एक कहानी बताऊंगा और उस कहानी के बाद आप जिंदगी भर इन शेड्यूल्स को इजीली याद रख पाएंगे। So without wasting any time let's start. आपको जॉब चाहिए तो जॉब के लिए आपने कहीं पे अप्लाई किया और वहां से आपको इंटरव्यू कॉल आया। सो इंटरव्यू में आपसे सबसे पहले जाके क्या पूछेंगे, आपका नाम और आप किस एरिया से आए हो। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि आपकी सैलरी की एक्सपेक्टेशन क्या है, आप कितना इस जॉब से एक्सपेक्ट करते हो। आप बताओगे कि मेरे को इतनी सैलरी एक्सपेक्टेड है, फिर वो बताएंगे कि हम आपको इतना दे सकते हैं। ओके, सैलरी हो गई। उसके बाद कंपनी आपको बोलेगी कि देखिए हम आपको जॉब पे रख सकते हैं, ठीक है, बट आपको एक चीज का ध्यान रखना पड़ेगा कि इस कंपनी के जो ट्रेड सीक्रेट हैं, यानी इस कंपनी के काम करने के जो तरीके हैं, वो आप बाहर किसी लोगों को नहीं बताओगे, क्योंकि ये सीक्रेट हैं और इससे हमारा कंपटीशन बढ़ेगा। तो आपको कसम खानी है, कसम यानी ओथ, कसम खानी है कि आप वो तरीके, वो ट्रेड सीक्रेट उस कंपनी के किसी और को नहीं बताओगे, ठीक है। सबसे पहले आपका नाम और एरिया पूछा गया, फिर आपसे सैलरी की एक्सपेक्टेशन पूछी गई, फिर आपको बताया गया कि आपको कंपनी के जो सीक्रेट्स हैं वो बाहर नहीं लीक करने हैं, इसके लिए आपको कसम खानी होगी, ठीक है। अब आपको, अब आपकी जॉब पक्की हो गई। नेक्स्ट डे जब आप ऑफिस आओगे तो आपको बैठने के लिए एक जगह अलोकेट होनी चाहिए, यानी एक सीट अलोकेट होनी चाहिए। सीट अलोकेट का क्या मतलब है कि ऑफिस में ये आपकी टेबल है, ये आपकी चेयर है, यहाँ पर बैठ के आपको काम करना है। ये हो गया सीट अलोकेशन। अब हर ऑफिस के कुछ रूल्स और रेगुलेशंस होते हैं और हर ऑफिस में कुछ एरियाज होते हैं, जैसे कि कैंटीन हो गया। अब इन एरियाज में कुछ रूल्स और रेगुलेशंस होते हैं एडमिनिस्ट्रे-, एडमिनिस्ट्रेशन के एंड कंट्रोल के। फॉर एग्जाम्पल कैंटीन एरिया है आपका। अब आप कैंटीन में सारा दिन तो बैठे नहीं रह सकते, तो कंपनी ने कुछ रूल बनाए हैं कि आप सिर्फ ब्रेक टाइम में ही कैंटीन में जाकर बैठ सकते हो। अदरवाइज आप बोलोगे कि मैं तो सारा दिन कैंटीन में बैठकर मैच देखते देखते काम करूंगा, सो ऑब्वियसली वो कंपनी अलाउ नहीं करेगी। इसके लिए कंपनी ने कुछ रूल्स बनाए हैं इन स्पेशल एरियाज के लिए, इन एरियाज के एडमिनिस्ट्रेशन और कंट्रोल के लिए। लेकिन इन रूल्स के अलावा कुछ एक्सेप्शन भी हैं, जैसे कि कॉन्फ्रेंस हॉल है, वहां पर कभी भी मीटिंग होगी तो सब लोग एक साथ आकर वहां पर मीटिंग करेंगे। तो कुछ एक्सेप्शंस हैं। एक्सेप्शन मतलब उन पर ये पहले वाले रूल लागू नहीं होते। ये हो गए एक्सेप्शंस। अब कंपनी ने आपको बैठने के लिए जगह दे दी, कैंटीन के रूल भी बता दिए, एक्सेप्शंस भी बता दिए। अब बात है पावर्स की, कि आपकी क्या-क्या पावर है, क्या-क्या आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, क्या-क्या काम करना है आपको। सो, ऐसे डिफरेंट एम्प्लॉइज हैं, उनकी पावर्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं वो डिवाइड होती हैं। आपका ये काम है, आपके सबऑर्डिनेट का ये काम है। सो, ऐसे रिस्पॉन्सिबिलिटीज फिक्स होती हैं। अब कंपनी ने आपको रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी फिक्स कर दी। इसके बाद हर एक कंपनी का काम करने का एक तरीका होता है, और जब कंपनी के मेंबर्स हैं, कंपनी के एम्प्लॉइज हैं, जब कोई भी ऑफिशियल कम्युनिकेशन करते हैं तो उसकी एक स्पेसिफिक लैंग्वेज होती है।
तो आपको किस लैंग्वेज में ऑफिशियल वे में कम्युनिकेट करना है उसके लिए भी कंपनी ने रूल्स बनाए हैं। ठीक है, यहाँ तक की स्टोरी को हम एक बार फिर से शुरू से करते हैं। सो ये हो गया आपका फर्स्ट शेड्यूल। फर्स्ट शेड्यूल में क्या है? स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज के नाम और उनका एरिया। दूसरा है आपका सेकंड शेड्यूल। सेकंड शेड्यूल में सैलरी के बारे में बताया गया है कि क्या-क्या सैलरी होगी और क्या-क्या प्रिविलेजेस मिलेंगे उनको। सैलरी को इमोल्यूमेंट्स भी बोलते हैं। इसके बाद जो थर्ड शेड्यूल है उसमें डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट हैं, उनकी ओथ के बारे में बताया गया है। सो ये है थर्ड शेड्यूल। फोर्थ शेड्यूल है वो सीट एलोकेशन से। सीट एलोकेशन कहां पर? राज्यसभा में। राज्यसभा को अपर हाउस बोलते हैं, लोकसभा को लोअर हाउस बोलते हैं। सो हमारी पार्लियामेंट में दो हाउस हैं, लोकसभा और राज्यसभा। दो यानी बाई, जैसे बाइलिंगुअल बोलते हैं वैसे ही बाई और कैमरियलिज्म। बाई कैमरियलिज्म का मतलब है हमारी पार्लियामेंट में दो हाउस हैं। सो आपने कहीं पर यह टर्म पढ़ा होगा, Indian parliament is bicameral in nature. So इसका ये मतलब है कि हमारी पार्लियामेंट में, हमारी संसद में दो हाउस हैं, लोकसभा और राज्यसभा। ठीक है, सीट एलोकेशन भी हो गया। अभी तक हमने चार शेड्यूल कवर कर लिए। फर्स्ट शेड्यूल है नेम और एरिया से संबंधित, यानी उसमें स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज के नाम और उनकी टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन है। टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन का मतलब है कि उसका एरिया कहां तक है। सेकंड शेड्यूल में सैलरी के बारे में बताया गया है। थर्ड शेड्यूल में उनकी ओथ यानी शपथ ग्रहण के बारे में बताया गया है। फोर्थ शेड्यूल में राज्यसभा की सीट एलोकेशन के बारे में बताया गया है। फिफ्थ शेड्यूल में हमने स्पेशल एरिया का जिक्र किया था कि कैंटीन के जैसे जो स्पेशल एरिया है ऑफिस में, उनके एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में यहाँ पर रूल्स बताए गए हैं। सो, ये स्पेशल एरिया कौन कौन से हैं? ये है, ये है शेड्यूल्ड एरियाज और शेड्यूल्ड ट्राइब्स। इनके एडमिनिस्ट्रेशन और इनके एडमिनिस्ट्रेशन और कंट्रोल से संबंधित जो प्रोविजंस है वो शेड्यूल नंबर फाइव में मेंशन्ड है। ठीक है, अब सिक्स शेड्यूल में एक्सेप्शंस हैं, यानी कि जो एरियाज फिफ्थ में मेंशन नहीं है, सो यहाँ पर कुछ एरियाज ऐसे हैं जिन पर ये फिफ्थ शेड्यूल वाले रूल लागू नहीं होंगे। अगेन ये एक ओवर सिंप्लीफिकेशन है आपको अच्छे से समझाने के लिए। सो फिफ्थ वाले जो ए, जो फिफ्थ वाले जो रूल्स और रेगुलेशंस हैं वो इन एरियाज पर लागू नहीं होंगे। ये है ए टी एम एम। अब ये सिक्स शेड्यूल में है। सिक्स शेड्यूल में क्या है? A T M M. ATM में आप क्या करने गए? मनी लेने गए, लेकिन आपको एटीएम में मनी नहीं मिली। सो, ये स्टेट्स कौन कौन से हैं? ये हैं आसाम, त्रिपुरा, मेघालय एंड मिजोरम। ध्यान रहे कि ये दो एम हैं, उनमें से कोई भी एम मणिपुर नहीं है, इसीलिए मैंने बताया नो मनी यानी नो मणिपुर। एटीएम में आपको पैसे नहीं मिले। ये सिक्स शेड्यूल हो गया। सेवन शेड्यूल है, उसमें पावर्स मेंशन्ड है। इसको याद करने का एक और तरीका है। सेवन जो जर्सी नंबर है वो क्रिकेट में महेंद्र सिंह धोनी का है और वो एक बहुत पावरफुल हिटर माने जाते हैं। सो सेवन शेड्यूल में पावर्स मेंशन है। पावर्स का क्या मतलब है कि किस किस सब्जेक्ट पे कौन कानून बना सकता है। तो इसके लिए तीन लिस्ट बताई गई है। एक है यूनियन लिस्ट, एक है स्टेट लिस्ट और एक है कॉन्करेंट लिस्ट। कहने का मतलब है इस लिस्ट में जो आइटम्स हैं उसमें केंद्र सरकार यानी सेंट्रल गवर्नमेंट कानून बना सकती है। इस लिस्ट में जो आइटम्स हैं उसमें राज्य सरकारें कानून बना सकती हैं और इसमें कॉन्करेंट में स्टेट गवर्नमेंट भी कानून बना सकती है और सेंट्रल गवर्नमेंट भी कानून बना सकती है। हालांकि इन सब में कुछ एक्सेप्शंस हैं, उनको हम किसी और वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो सेवेंथ शेड्यूल में ये तीन लिस्ट डिस्कस की गई है लेजिस्लेटिव पावर्स के लिए। लेजिस्लेटिव पावर्स का मतलब है कानून बनाने की शक्तियां, कि किस सब्जेक्ट पर कौन सी अथॉरिटी कानून बना सकती है। एट्थ शेड्यूल में हमने डिस्कस किया था कि ऑफिस के जो कर्मचारी हैं या ऑफिशियल्स हैं वो किस भाषा में कम्युनिकेट करेंगे। सो एट्थ शेड्यूल है, उसमें इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने 22 लैंग्वेजेस को रिकॉग्नाइज किया है। इनिशियली ये 14 थी और बाद में अब ये टोटल 22 हो गई है। सो हमने यहां तक 8 शेड्यूल पूरे कर लिए हैं। ये एट्थ शेड्यूल था। अब हमें 4 शेड्यूल और करने हैं, नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ। सो सबसे पहले ट्वेल्थ शेड्यूल से चालू करते हैं। आपकी जो कंपनी है वो किसी शहर में होगी और शहर अर्बन एरियाज में होते हैं, अर्बन एरियाज का पार्ट होते हैं, ठीक है। जबकि आपका घर है वो मान लीजिए किसी एक विलेज में है और विलेज रूरल एरियाज का पार्ट। तो आपका घर है वो किसी विलेज में है और विलेज रूरल एरियाज का पार्ट है, ठीक है। सो जो इलेवेंथ शेड्यूल है वो रूरल एरियाज के एडमिनिस्ट्रेशन से संबंधित है, यानी पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस। रूरल एरियाज में पंचायत होती हैं तो उनसे संबंधित है और ये सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से ऐड किया गया था। जबकि जो ट्वेल्थ शेड्यूल है वो म्युनिसिपैलिटीज से संबंधित है। म्युनिसिपैलिटीज कहाँ है? अर्बन एरियाज में होती और ये seventy fourth constitutional amendment act से ऐड किया गया था। Seventy fourth constitutional amendment act से ऐड किया गया, ठीक है। अब टेंथ शेड्यूल है, टेन, टेन को हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं, एक्स। एक्स का मतलब है ये अलाउड नहीं है। क्या अलाउड नहीं है? ये है anti defection law. Anti defection law का मतलब क्या है? मान लीजिए आप ए वन नाम की कंपनी के लिए काम करते हैं, तो अब इस कंपनी के साथ काम करते करते आप ए टू कंपनी के साथ काम नहीं कर सकते, ये अलाउड नहीं है। यानी कि इस कंपनी से इस कंपनी में जाना अलाउड नहीं है। इसी तरीके से एक पॉलिटिकल पार्टी से, ए वन नाम की पॉलिटिकल पार्टी से जब आप ए टू नाम की पॉलिटिकल पार्टी में जाते हो इलेक्शन के बाद, तो उसको डिफेक्शन बोलते हैं। और ऐसे केसेस को रोकने के लिए जो कानून बनाया गया है उसको एंटी डिफेक्शन लॉ बोलते हैं। ये कानून फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट के तहत लाया गया था और ये अमेंडमेंट 1985 में लाया गया था। सो, एक पॉलिटिकल पार्टी से दूसरी पॉलिटिकल पार्टी में इलेक्शन के बाद लोग स्विच ना हो, इसके लिए एंटी डिफेक्शन लॉ बनाया गया था। सो टेंथ शेड्यूल क्या कहता है? ये मना करता है। क्या मना करता है? पार्टी स्विच करने के लिए मना करता है। अब लास्ट बचा नाइन्थ शेड्यूल। सबसे पहले नाइन्थ शेड्यूल ऐड किया गया था फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के तहत, और ये लैंड रिफॉर्म से संबंधित है। एक्चुअली उस समय प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू, और वो लैंड रिफॉर्म से संबंधित कुछ कानून लाना चाहते थे जिससे कि जिन लोगों के पास बहुत ज्यादा जमीन थी उस पर कुछ लिमिट लगाना, और इसीलिए उन्होंने नाइन्थ शेड्यूल इंट्रोड्यूस किया। उस टाइम पर इसका मेन उद्देश्य था कि जो लैंड रिफॉर्म से संबंधित जो कानून है उन कानूनों को इस नाइन्थ शेड्यूल में रखा जाएगा ताकि जुडिशरी इन कानूनों को रिव्यू ना कर सके, क्योंकि अगर रिव्यू करेगी तो ये केस लंबे चलेंगे और हो सकता है जुडिशरी इन कानूनों को नामंजूरी दे, तो ये कानून फिर रद्द करने पड़ जाएंगे। इस सब से बचने के लिए नाइन्थ शेड्यूल लाया गया था। हालांकि बाद में सुप्रीम कोर्ट ने नाइन्थ शेड्यूल में एक जजमेंट में मेंशन किया कि अब नाइन्थ शेड्यूल के आइटम्स को भी जुडिशियल रिव्यू किया जा सकता है। रिव्यू का क्या मतलब है कि जुडिशरी देखेगी कि ये कानून सही है या नहीं। ओके, सो हमने नाइन्थ ओके सो हमने नाइन्थ शेड्यूल कर लिया, टेंथ शेड्यूल कर लिया, इलेवेंथ कर लिया, ट्वेल्थ कर लिया, ठीक है। अब फर्स्ट शेड्यूल क्या है? नेम, एरिया। आपसे इंटरव्यू में आपका नाम और एरिया पूछा जाएगा। सेकंड शेड्यूल क्या है? आपसे सैलरी पूछी जाएगी, कितना आप सैलरी एक्सपेक्ट करते हो और कितना सैलरी वो आपको दे सकते हैं। थर्ड शेड्यूल में है ओथ। आपको कंपनी के सीक्रेट्स हैं वो बाहर लीक नहीं करने हैं, इसके लिए आपको कसम खानी होगी। फोर्थ है सीट एलोकेशन। जैसे ही आपकी जॉब पक्की हुई आपको एक सीट अलोकेट की कर दी जाएगी। फिफ्थ शेड्यूल क्या है कि जो स्पेशल एरियाज हैं उनके एडमिनिस्ट्रेशन के लिए और उनके कंट्रोल के लिए क्या-क्या रूल्स हैं। स्पेशल एरियाज कौन से हैं? Scheduled area and scheduled tribe. Six schedule क्या है? ये एक्सेप्शन से संबंधित है। एक्सेप्शन क्या है? एटीएम एम। इन एम में मणिपुर नहीं है क्योंकि एटीएम में कोई मनी नहीं है। सेवेंथ शेड्यूल क्या है? सेवेंथ शेड्यूल में हम पावर्स की बात करेंगे। एमएसडी से भी याद कर सकते हैं, उनका जर्सी नंबर है सात। एट्थ शेड्यूल में हम भाषाओं की बात करेंगे। नाइन्थ शेड्यूल में हम जुडिशियल रिव्यू की बात करेंगे। टेंथ शेड्यूल में डिफेक्शन अलाउड नहीं है। इलेवेंथ शेड्यूल में आपका घर है, यानी वो रूरल एरियाज से संबंधित है, पीआरआई। और ट्वेल्थ शेड्यूल में है आपका ऑफिस, यानी वो अर्बन एरिया से संबंधित है, और ये है आपकी म्युनिसिपैलिटीज। सो ये आया सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से, ये आया सेवेंटी फोर्थ से, ये आया फिफ्टी सेकेंड से, एंड ये आया फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से। सो ये था एंटायर वीडियो। अगर आपको ऐसे और वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। Thank you and that's all for the day.